Good evening everyone and welcome to Kreatryx YouTube channel. We are back with the Electrical Machines Express. तो Electrical Machine Express अपने नए स्टेशन पे पहुंच गई है जो कि है Lenz Law. तो आज बेटा Lenz Law के बारे में बात करेंगे, आपको समझाएंगे Lenz Law का एप्लीकेशन और अब बनाएंगे मशीन को आसान। So let me start by first introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got AIR 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded President of India Gold Medal in the year 2013 when I graduated from IIT Indore. Till date, I have trained more than 1 lakh students in the online and the offline classes and currently working as a director at Unacademy for GATE department. अब मेरे बारे में ये सारी बातें बहुत से बच्चों को पता है, लेकिन मैं कहता हूं बच्चों इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो चैनल है, this is really creating a revolution in the field of GATE and ESE education by providing the highest quality education for free. लेकिन एक मिनट के लिए भी ये मत सोचना कि हमारे जो फ्री इनिशिएटिव्स हैं वो सिर्फ इस चैनल तक रिस्ट्रिक्टेड है। नहीं बेटा, हमारे फ्री इनिशिएटिव आपको इस चैनल के साथ साथ आपको Unacademy ऐप पे भी मिलते हैं। तो Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लो और वहां पे हमारे फ्री इनिशिएटिव्स को एंजॉय करो। बस अनलॉक करने की देर है using the code Ankit ESE। इसके अलावा अगर आप हमारे पेड कोर्सेज बैचेस का हिस्सा बनते हो तो यही कोड आपको दिलाएगा इमीडिएट 10% का डिस्काउंट और साथ ही साथ आपको ले आएगा मेरी पर्सनल गाइडेंस में, जहां पे कि आप बहुत अच्छा कर पाओगे, क्योंकि लगातार मैं आपको बताता चलूंगा कैसे कब क्या करना होगा। तो चलो, तो आ जाते हैं यार आज के टॉपिक पे, Lenz Law. तो देखो, मैंने एपिसोड नंबर 3 के अंदर फैराडेज लॉ में थोड़ी सी बात की थी Lenz Law पे कि जो माइनस साइन आता है ईएमएफ इंड्यूस्ड में, that represent Lenz Law, और वो ये कहता है induced emf opposes the cause of induction. तो अब ये कैसे अपोज करता है, कैसे ईएमएफ की पोलैरिटी डिसाइड होती है, ये हम Lenz Law के अंदर सीखते हैं। तो देखो, हमने यहां पे ये बोला था कि ये जो नेगेटिव साइन है, नेगेटिव साइन रिप्रेजेंट्स कि induced emf opposes the cause of induction. अब सर इसका मतलब क्या होता है? देखो, इसका मतलब ये होता है जैसे कि अगर आप सो रहे हो, अगर मैं आपको जगाऊंगा तो आप मुझे हो सकता है डांट दो कि भैया मुझे नहीं उठना, सोने दे। तो यानी जिस कारण से आप जगे आपने उसी को अपोज किया, ठीक है। इसी तरीके से बेटा जैसे ही ईएमएफ इंड्यूस होता है तो वो जिस किसी कारण से इंड्यूस हुआ है वो उसे अपोज करेगा। तो मेनली क्या होता है ना, ये जो कॉज ऑफ इंडक्शन है that is basically change of flux, correct? Change of flux with respect to time.
तो हम ये कहते हैं induced emf ऐसा होगा जो कि चेंज ऑफ फ्लक्स को अपोज करेगा, यानी induced emf कोशिश करेगा कि फ्लक्स कांस्टेंट रहे, फ्लक्स ना बदले। ये कैसे करेगा? जो भी ईएमएफ इंड्यूस होता है वो एक करंट पैदा करेगा और ये करंट आपके मैग्नेटिक फील्ड के चेंज को अपोज करेगा। कैसे? अगर मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज हो रही है तो ये अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड बना के डिक्रीज करने की कोशिश करेगा। मैग्नेटिक फील्ड अगर डिक्रीज हो रही है, सेम डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड बना के इंक्रीज करने की कोशिश करेगा, यानी जो भी आप चेंज करोगे उसे अपोज करेगा। जैसे पार्लियामेंट में होता है अपोजिशन पार्टी, भाई रूलिंग पार्टी अच्छा करे बुरा करे, उनका रोल ही अपोजिशन का है। ऐसे ही induced emf चाहे फ्लक्स बढ़ने से आए या कम होने से आए, वो दोनों ही सिचुएशन को अपोज करता है। तो देखो जैसे यहां पे अगर हम देखें, यहां पे अगर मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है, मैग्नेटिक फील्ड देखो बी इसी डायरेक्शन में है और डेल्टा बी भी इसी डायरेक्शन में है, यानी यहां पे बी इज इंक्रीजिंग, तो उसे कांस्टेंट रखने के लिए इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड अपोजिट होनी चाहिए, अपोजिट होनी चाहिए। अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड के लिए राइट हैंड रूल से देखें, राइट हैंड रूल में आपको क्या याद रखना है ना बेटा, ये जो थंब है ये मैग्नेटिक फील्ड अगर बताता है तो ये उंगलियां करंट बताती हैं सर्कुलर लूप के अंदर, तो उंगलियां मेरी आगे से नीचे की तरफ जा रही हैं, यानी करंट आगे से नीचे की तरफ जाएगा, करंट आगे से नीचे की तरफ जाएगा, तो मुझे करंट की डायरेक्शन मिल गई किससे? इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड से। फिर से समझना, इंड्यूस्ड फील्ड की डायरेक्शन में अंगूठा रखो, ये जो उंगलियां आगे से नीचे जा रही हैं ये करंट बताएंगी। अगर आपको वोल्टेज की पोलैरिटी चाहिए तो यहां पे एक रेजिस्टेंस लगा दो, ठीक है। अब ये रेजिस्टेंस में जब करंट बेटा ऐसे जाएगा आपका नीचे की तरफ, देखना ध्यान से, जब आपका करंट जाएगा नीचे की तरफ तब क्या होगा, तब यहां पे प्लस आएगा और यहां पे आएगा माइनस। कैसे लगाया ये प्लस और माइनस? क्योंकि रेजिस्टेंस के अंदर करंट हमेशा फ्लो करता है प्लस से माइनस। अब अगला देखो, मैग्नेटिक फील्ड राइट में है लेकिन डेल्टा बी लेफ्ट में है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड इज डिक्रीजिंग। अगर देखो मैग्नेटिक फील्ड राइट में है लेकिन चेंज लेफ्ट में है, इसका मतलब यह हुआ कि आप मैग्नेटिक फील्ड को कम कर रहे हो, तो इंड्यूस्ड करंट इसे बढ़ाने की कोशिश करेगा, बढ़ाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल लगाएगा। Induced EMF will oppose the change. अगर चेंज ऐसा है जो डिक्रीज कर रहा है तो induced emf इसे बढ़ाने के लिए सेम डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड देगा। जब मैग्नेटिक फील्ड सेम डायरेक्शन में आएगी, फिर से देखो राइट हैंड थंब रूल, आपका अंगूठा मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में जा रहा है, तो आगे से ये जो उंगलियां नीचे आ रही हैं they are indicating the current, यानी करंट आगे से नीचे आएगा अगर करंट आगे से नीचे आता है तो ऐसे फ्लो करेगा, तो प्लस माइनस। अगला देखो, ये मैग्नेटिक फील्ड लेफ्ट में है, ये मैग्नेटिक फील्ड लेफ्ट में है लेकिन चेंज है राइट में, तो अगेन मैग्नेटिक फील्ड कम हो रही है। अगर मैग्नेटिक फील्ड लेफ्ट में है और चेंज है राइट में तो मैग्नेटिक फील्ड कम हो रही है, तो induced emf इसे बढ़ाने के लिए लेफ्ट में मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, बढ़ाने के लिए लेफ्ट में बनाएगा। लेफ्ट में बनाएगा तो मेरी उंगलियां ऊपर की तरफ पॉइंट कर रही हैं, तो करंट ऊपर जाएगा बेटा। करंट अगर ऊपर गया तो यानी कि करंट यहां से ऐसे गया, यहां से ऐसे आया, तो करंट प्लस से माइनस जाता है, तो प्लस माइनस मिल गए, प्लस माइनस मिल गए। अब अगला देखो, मैग्नेटिक फील्ड राइट में है और चेंज भी राइट में है, मैग्नेटिक फील्ड राइट में, चेंज भी राइट में, यानी मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है, तो induced emf इसे कम करने की कोशिश करेगा। कम के लिए लेफ्ट में देगा मैग्नेटिक फील्ड, लेफ्ट में देगा माने करंट आएगा ऊपर। करंट अगर ऊपर आया तो माने यहां से गया और यहां से ऐसे, तो करंट जब ऐसे जा रहा है तो करंट प्लस से माइनस जाता है। तो आपको करना क्या है बेटा, आपको चेंज अपोज करवाना है, उससे करंट निकालना है और करंट से एक रेजिस्टेंस लगा के पोलैरिटी निकालनी है ईएमएफ की। तो मैं क्या बोलता हूं, एज्यूम, सिंपल बता रहा हूं फंडा, assume induced field opposite to applied field. Induced field को अप्लाइड फील्ड के अपोजिट मान लो। Find current in coil, find current in coil based on direction, based on direction of induced field, based on direction of induced field. Connect a resistance, connect a resistance across coil terminals, across coil terminals and determine, and determine voltage polarity, voltage polarity based on current, voltage polarity based on current. ठीक है, अब देखो इसको अप्लाई करके मैं दिखाता हूं कि आप ट्रांसफॉर्मर में कैसे अप्लाई करोगे इस चीज को। ये प्रिंसिपल ना ट्रांसफॉर्मर में बहुत काम देता है।
तो देखो क्या होगा, ट्रांसफॉर्मर में जैसे प्राइमरी वाइंडिंग है, ये आपकी प्राइमरी वाइंडिंग हो गई बेटा। अब मान लो यहां पे एक सोर्स लगा है वीपी, यहां से आपने मान लिया करंट एंटर कर रहा है। आपने करंट कैसे एज्यूम कर लिया बेटा? करंट ऐसे एज्यूम कर लिया कि प्राइमरी पे जो सोर्स लगा है वो पावर सप्लाई कर रहा है। मुझे सेकेंडरी में ये जानना है ईएमएफ की पोलैरिटी क्या है। अब देखो जब प्राइमरी का करंट ऐसे जा रहा है तो ये मैग्नेटिक फ्लक्स बनाएगा। करंट अगर राइट में जा रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे होगी? ऊपर की तरफ, magnetic field will be upwards. लेकिन मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमेशा क्लोज लूप बनाती हैं, तो ऐसे ये ट्रांसफॉर्मर के कोर से क्लोज लूप बना लेगी। अब ट्रांसफॉर्मर के कोर से ये जब क्लोज लूप बनाएगी, इधर अगर आप देखें तो मैग्नेटिक फील्ड डाउनवर्ड्स आ रही है। अगर मैग्नेटिक फील्ड डाउनवर्ड्स आ रही है, उसे अपोज करने के लिए सेकेंडरी का मैग्नेटिक फील्ड होगा अपवर्ड। अगर ये डाउनवर्ड तो इसका अपोजिशन अपवर्ड, अपोजिशन अपवर्ड तो करंट बनेगा राइट की तरफ। देखो जरा मेरा अंगूठा मैग्नेटिक फील्ड बता रहा है इंड्यूस्ड वाली, तो करंट आ रहा है किस तरफ? राइट हैंड साइड पे, तो करंट बना राइट हैंड साइड। अब आप क्या करो, एक इमेजिनरी रेजिस्टेंस लगा दो और आप पता करो कि कैसा करंट आ रहा है। ये आ रहा है तो ये आ गए प्लस और माइनस। तो हम क्या कहते हैं, we find EMF polarity, EMF polarity using Lenz law. ठीक है, ईएमएफ पोलैरिटी आप Lenz Law से निकाल लो, फिर आपको माइनस लेने की जरूरत नहीं है बेटा, क्योंकि आप पोलैरिटी पहले ही डिफाइन कर दिए, आपने अपोजिशन यहीं पे मान लिया, यहां पे आपने अपोजिशन ले लिया ना, फिर से माइनस दिखाओगे तो दोबारा से अपोजिशन कंसीडर हो जाएगा। तो एक बार अपोजिशन मान के पोलैरिटी निकाल लो, फिर बस N D phi by D T करना रहेगा। You don't have to actually take a minus sign. तो ये बात दिमाग में रखेंगे, Lenz Law क्या कहता है, कैसे अप्लाई किया जाता है। और मैं उम्मीद करता हूं इसके बाद आप लोग ट्रांसफार्मर की वोल्टेज पोलैरिटी में कभी कंफ्यूज नहीं होने वाले हो। और बेटा अगर मशीन के सारे कॉन्सेप्ट डिटेल में सीखने हैं तो फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई से मेरा मशीन का कोर्स आ रहा है प्लस पे, जल्दी से ज्वाइन कर लो। 170 आवर्स का कंटेंट होगा, 1000 क्वेश्चन करेंगे, 10 टेस्ट लेंगे और सारे डाउट्स भी आंसर करेंगे। और अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो बेटा अभी करो, क्योंकि मिनिमम फीस है, फिर प्राइसेस बढ़ जाएंगे। और ज्वाइन करते वक्त कोड याद रखना अंकित ESE, जिससे मिलेगा इमीडिएट 10% का डिस्काउंट, और आप ना मेरी पर्सनल गाइडेंस में आ जाओगे, जिसके बाद आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होने वाली, क्योंकि कदम कदम पे मैं आपके साथ रहूंगा।
और मेरे टेलीग्राम चैनल से बच्चों जुड़े रहना, यहाँ पे सारे नए इनिशिएटिव, लेक्चर नोट्स और लेक्चर नोटिफिकेशन सब आपको प्रोवाइड किया जाता है। तो इस टेलीग्राम चैनल से जुड़े रहेंगे। इवन डेली क्विज भी कंडक्ट की जाती है, तो यहां रहोगे तो बेटा टच में रहोगे कॉन्सेप्ट्स के। So thank you everyone, I hope आप सभी को मजा आया हो। मजा आया और सीखने मिला तो लाइक करना मत भूलना और अपने सभी दोस्तों से शेयर करो हमारे छोटे-छोटे इनिशिएटिव्स। और इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गुनाह कर रहे हो मेरे भाई, सब्सक्राइब करो जल्दी से और वो घंटी बजा देना ताकि नोटिफिकेशन आता रहे। तो बहुत ही जल्द आपसे मिलेंगे एपिसोड नंबर 5 में, जिसमें बात करेंगे लॉरेंट्स फोर्स की, और यहां पे हम बात कर चुके हैं फैराडेज और Lenz Law की। Till then engineers, keep rocking, let's crack it.